नमस्का मित्रों आपको सौगत है हमाई चैनल जी कैसा पर मित्रों आज हम आपको बताएंगे कि फ्रिज का फ्रिज से तो आज सभी परचित होंगे फ्रिज का बर्व जमाने वाला खाना यह मित्रों अक्सर उपर ही क्यों होता है आप में से कुछ लोग कहेंगे नीचे भी होता है आप ऐसे फ्रिज आते हैं पर फिर भी अक्सर फ्रिज में बर्व जमाने वाला खाना ऊपर रखा जाता है और अगर आप देखेंगे नीचे बर्व जमाने वाला खाना वह उपर रखना फाइदे मंद क्यों है क्यों रखा जाता है मित्रों यह मैं आज आपको बताऊंगा इसकी वजय क्या है वजय है हवा हवा गरम होती है तो उपर जाती है घरम हवा उपर जाती है थंडी होती है तो नीचे आती है यानि गर्म हवा उपर जाती है ठंडी हवा नीचे आती है प्रेज के अंदर अगर तापान बढ़ता है हवा थोड़ी सी घरम होती है तो वह उपर पूराती है उपर फीजर रखने से फायदा क्या है उपर फीजर बढ़ बगएरा जम रही है यहां इस से पर्श करके इस कष्ष से हवा ठंडी हो जाती ही नीचे आती है हीजर फीजर थोड़ी बटव गरव होई तो वह उपर जो इससे आते हे चुती ही तो भी हुप समवहन द्बार बैसे भी काम करती है यहां से थंडी हों कर नीचे आती है तोड़ी गरव होई तो उपर सठी आती है वैसे फिरिज बंद रहता है बार बार खोल यह आती लेकिन बंद फ्रीज में थोड़ी फब गरम जो होती है वो ऊपर जाके freezer वाले कुछ से ठक्रा के ठंडियों के नीचे जाती है अगर freezer नीचे रख दिया जाये तो फिर जो भी प्रणाली बनाई जाएगी freezer प्रणाली बनाई जाएकी उसको ये काम करना होगा तक है जब कि वह इतने हिस्से को थंडा रखे लगाता थंड़क बनाए रखे तो प्रणाली होती है इस प्रिज में भी होती है यह जो प्रिज़ के बाउटेमिंच मगण ऐस प्राई में एक फ्रीज के दिवारों के बीज में एक रेफ्रीजरेंट या निए शीद शीदख भ या फ्रीजरेटर के लिए दिवारों भरा होता है वो कोई शस्ता नहीं होता बहुत महगा था है वो बहुत ज्यादा लगेगा अगर ये फ्रीजर वाला खाना नीचे बना दिया जाए उपर बनाने पर इसका अपना जो साथ रहता है सहयोग रहता है उसकी वज़े से पूरा फ्रिज ठंडर रहता है और कम शीतक में वो काम चल जाता है इस लिए फ्रिज में बर्ट जमाने वाला खाना यानी फ्रीजर हमेशा उपर बनाने का प्रैतनी कह जाता है फिर मैं कुछ फ्रीज में आजकल नीचे भी आता है मगर वो प्रिज इस ते ज्यादा अच्छा नहीं होगा जिसमें ये उपर है और आपकी बत्ती भी कम खर्श लेकिन हमाँ साथ जुड़िए हमें सब्सक्राइब करिए कमेंट में जो कुछ कह नहीं कहीं फिर मिलेंगे तो